आज ये सोचिए अगर किसी घर में दो तीन महिलाएं हैं तीन महिला भी है तो बारत या 36,000 रुपिया ऐसा ही हो गया और घर में माँ बाप अगर बुड़ा बुजुर्ग है तो बारत दुना 24,000 और 36,000 रुपिया घर में जाएगा तो इस राज के हर एक गरीब गुरुआ घर में एक एक लाख रुपिया पहुचाने का काम हम करेंगे कि 60 साल का उमर का जो भी बुड़ा बुजुर्ग होगा उस सब को पेंशन देंगे चाहे महिला हो या पुरुस हो और उसमें साथ साथ में जो एकल महिला है जो आउरत को कोई पुरुस छोड़ के भाग जाता है उसको भी पेंशन देगा सरकार ये भी कानून हमने बनाया और साथ साल का जब हम लोगोंने कानून बनाया उसके बाद जब हम लोग छेतर घुमने लगे हमारे बिधायक हमारे कार करता सभी लोगों का ये हमारे पास सूचनाय लोगों ने दिया कि साथ साल तो बहुत अच्छा हो गया सब लोगों को पेंशन बिल रहा है थोड़ा सा उमर में चुकि यहाँ पर गरीवी बड़सों से चल यहाँ पर कुंडली मार के बैठा है यहाँ का उम्र सीमा अगर घटाया जाए तो ज्यादा बेहतर होगा तो हम लोगों ने तुरण साथ साल को घटा करके पचास साल कर दिया अब जितना पचास साल का बुड़ा बुजूर्ग सब को पेंशन देता है अब कोई गाओं में बुड़ा बुजूर्ग बिना पेंशन का नहीं है आज कल बुड़ा बुजूर्ग दीन गिनता है कि कब पचास साल पूरा होगा और मेरा पेंशन का कार्ट बनेगा अब दलालों का भी चक्कर खtesम अब पदादी कारियों का जिम्मेवारी है कि ब 너 में जो बुजूर्ग पचास साल का हो गया उसको पेंशन का कार्ट बनना जैसा सब का जाति परमानपत्र होता ह्या माई पर्मान पत्र होता है आओ अवास ये परमान पत्र हिसा बनाना उसका अनिवायर काम होगा ही मसले पे अग्ड़ि मरी बिना पैंसन द्रीन से गौन है कि कोई हारे बिना पशलो बिना पैंसन का कोई में भी हमारे राज में महिलाएं बहुत मेहनत करती है समय समय पर सरकार को भी कई कामों में मदद भी करती है और आज उनको ध्यान में रखकर हमले एक और कानून बनाया पचास साल के उपर के महिलाओं को तो पैंसर मिलता ही था अब इस राज में 21 साल के सेले करके 49 साल तक जितनी भी महिलाएं हैं जितनी भी बच्चिया जितनी भी लड़किया है माताएं बैने हैं सब को पैंसर देंगे ये कानून हमने बनाया आप बिना का पैंसर का कोई महिला इस राज में नहीं रहेगी सनाम गोगो होण को लगी जहां तिना नोड़े एकीस बिश्षरकन उन्चास मुचबढना पया सनाम पेंसन पेंजामा ओड़ा तुरू होडश receptor पेंजामा तुरूह गोगो होड मेंजाग अगर पेपुन मोड़े होड़ा उड़ा रे मिना पया तो तिना पया उड़ा रे पोईसा से नवा आज ये सोचिए अगर कसी घर में दो तीन महिला हैं तीन महिला भी है तो बारत या च्छतिस अजार रुपिया ऐसा ही हो गया और घर में माबाप अगर बुड़ा बुजुर्ग है तो बारत उना च्छोबीस हजार और च्छतिस हजार रुपिया घर में जाएगा और हमने ये तै किया है कि आने वाला सरकार जब हमारा बनेगा तो इस राज के हरे गरीब गुरुआ घर में एक एक लाख रुपिया पहुचाने का काम हम करेंगे हमारा हमारे बिरोधी हमारे कामों को देखकर इनका पसीना चुट रहा है अभी बोलता है कि इस से बढ़िया हम लोग योजना लाएंगे अरे भाईया जरा बताओ डबल इंजन का सरकार था क्यों बुजुरुग को पेंसर नहीं मिला डबल इंजन का सरकार था क्यों महिला को पेंसर नहीं मिला ये बताओ ये लोग बेपारियों का जमात है लोग देने वाला नहीं है लोग लेने वाला लोग है और आज यही वज़ा है कि आज महंगाई आस्मान छूरा है जो 20 टका 25 टका का दाल मिलता था अब 200 टका मिलने लग गया है सरसो तेल डेड़ सो के पार नमक जैसा चीज जो नमक हमारा गाओ दियात में दुकान दर जब दुकान बंद होता था तो नमक बाहर छोड़के चला जाता था आज वो नमक यह लोग 50 रुपिया किलो नमक बिच्वा रहा है और हमें खाने के लिए मजबूर कर रहा है आज नमक तेल दुर दही सब में टैक्स लगा दिया इन लोग और आपके पैसे से ये लोग अपने बड़े बड़े बैपारियों का करजा माफ करने में लगे हैं और यहाँ के किसानों के लोगों का करजा माफ करने में इनका पसीना चुड़ता है हम लोग का सरकार बना सबसे पहले यहां के किसानों का पचास हजार हम लोगों ने रिन माप किया और अभी हाल में हम लोगों ने निड़े लिया है कि इस राज में जितने भी किसान जो दो लाग रुपे का रिन ले चुका है उसका भी रिन माप करेंगे कई चीज़ें आज हम लोग 125 रुपिया 125 यूनिट बिजली मुप दे रहे थे 125 यूनिट बिजली को भी हम लोग वोने बढ़ा करके 200 यूनिट कर दिया जो घर 200 यूनिट तक बिजली चलाएगा उसको पैसा आप नहीं लगेगा लेकिन अभी मीटर को लेके पहले से बिल बना दिया है उसको लेकर के गाव में थोड़ा परिसानी है चिंता मत किजे अभी हम लोगों ने अपने संसाजन जुटाने का भी जुगाड कर लिया है हम उसका आकलन करा रहे हैं अगर हमारे जेब के अंदर में वो आपका आकलन आय तो जो हमारा बकाया बिल है उसको भी माफ करने का हमकार योजना तैयार करेंगे तो कहें ऐसे चीज़े हैं आज हम बिर्दा पैंसन में लगवक 36 लाक से अधिक बुजर्गों को पैंसन दे रहा है और आज इस बहिला सम्मान योजना के माध्यम से लगवक 40-42 लाक से अधिक महिलाओं को हम पैंसन देंगे और इसके अलावा ये तो हमारी 21 साल से उपर की महिलाओं के लिए है उससे पहले भी हम लोगों ने सावीत्री भाई फूले योजना के माध्यम से लगवक 10 लाक बच्यों को सावीत्री भाई फूले योजना से जोड़ा है ताकि वो अपना पढ़ाई ना छोड़े इस राज की गरीबी कितना नीचे तक है बरसों से यहाँ पर जो सोसन इस राज का हुआ है इस राज के लोगों का हुआ है यहाँ के गरीबों का जो बरसों बरस से गरीबी के खाई में डूबे हुए है उनको उस खाई से बाद निकालने का हमारा संकल्प है और आज इसे लिए चाहे वो पैंसन हो सावित्री भाय थोले हो बुड़े बुजुरगों का पैंसन हो और आज हमारे बुजुरगों का गरीबों का आज के दिर में भी देखिए कई ऐसे लोग है गाहों द्यात में जो बहुत ही गरीब आज इस राज के हरे गरीबों को साल में दो बार उसका तन ढखने का कपड़ा देने का भी काम हमारी सरकार कर रही है ताकि हरतेवार में वो एक नया कपड़ा पहन सके और अपना जीवन मान स्वाबी मान के साथ जी सके हमारा गाओ सबसे अधिक खेती बाड़ी पर निर्वर है गाओ क्या फुरा राज ही लगबग खेती बाड़ी पर ही निर्वर है वक्त बेवक्त की बारिश मासम में बदलाओ हमारे किसानों का कमर तोड़ रहा है इसलिए रिन माफी का भी हम लोगों ने योजना लाया और वेकल खेती की और भी हम किसानों को ध्यान आकरसित करा रहे हैं इसी का परिनाम है कि बिर्शा हरित ग्राब योजना दीदी बगिया योजना दीदी बाड़ी योजना हम लोगों ने लाया है जहां आप फल्दार ब्रिक्ष लगा करके अपने खेतों में एक किसान के रूप में अपने आएक को भी बढ़ाते हुए आप खेती कर सकें चाहे आप आम का पेड़ लगाईए चाहे आप केला का पेड़ लगाईए चाहे अमरूत का लगाईए तरह तरह के पेड़ आज बजार में दुनिया भर का आज इस तरीके से सब्जी बजार में आता है आज के दिन में फल फूल भी बजार में धेरे आता है आप अपना खेत में गेंदा का भी फूल लगा लोगे और उस गेंदा का फूल को बेचोगे तो आप तो आप आपका पूरा परिवार का पेट वो गेंदा का फूल पाल सकता है आज गेंदा का फूल देख लो आज बंदिर में भी चड़ता है जो मरता है उसके जनाने में भी चड़ता है तो बहुत सारा ये जमीन अगर हमारे किसानों के पास है अगर हम जमीन को अपना जीने का माध्यम बनाते हैं तो आपको कभी नहीं मरने देगा और जो लोगों के पास जमीन नहीं है उसके लिए भी सरकार ने संकल्प लिया है आज दो सो एकर, तीन सो एकर वेक्तिगत रूप से डेड़ एकर दो बिगा, तीन बिगा, चार बिगा दस दस बिगा जमीन हम लोगों ने अभी पट्टा के रूप में लोगों को दिया है ताकि उसके पास भी जमीन रहे और खेती बाड़ी करके आपना जीवन यापन कर पाए कई सारी कीजे है हम लोगों ने मुख मंत्री पसुधन योजना भी चलाया है किसानों के लिए नुआ दिस्वाम्रे रेंगे लचार होड को आपो स्यदायकों गई डंगरी बुना सूलेक होता है नितार सनाम गई डंगरी को गई चबायें ता बोना होना में ते मुख मंत्री पसुधन योजना यागू का अब और न हपड़ाम को जब पसुधन को दोहलेक होगा गई डंगरी मेरों मियू उनको आरों पे असूल दाड़े अकोमा आर उनको गई डंगरी मेरों सी माकरिंकते ओड़ा दुआरों बोन चलावेता है नित उनको को चबाओ का अंता बोना इसलिए आज हमारे पसुधन योजना के मादम से आप गाउं में गाए बकरी मुर्गी सुवर पालिए और उत्मादन किजिए और उसको बेट करके भी हमारा घर दुआर चल सकता है और आज हम लोगों ने एक नया कानून भी बनाया है सरकाल से जो जानवर लेगा जो गाए बकरी मुर्गी सुवर पालेगा उन सभी जानवरों का भी जैसा आदनी लोग का बीमा होता है न वैसे जानवर का भी बीमा होगा अगर उमर जाएगा तो बैंक आपको पैसा देगा कोई बीमारी से जानवर मर जाता है तो बिचारा किसान को बड़ा मुस्किल होता है तो हमने ये कानून बनाया कि आप यहां किसान जो जानवर पालेगा उन जनवरों का बिमा होगा और गलती से कोई बिमारी से जनवर मर जाता है तो उसको पैसा भी मिलेगा किसान क्रेडिट काट चात्रविर्ती योजना में हम लोगों ने हजारो रुपिया बढ़ोतरी की हमारी राज की अंगनबाडी सेवी का साय का रस्वया दिदी इन लोगों का मांदे को हम लोगों ने बढ़ाया 50% से 100% हम लोगों ने बढ़ाया आज हर वर्ग हर करमचारी हो आम नागरी हो आज 2019 के पहले 20 साल तक इस राज के करमचारी से लेके गाव के लोग सरकार से तरस रहते थे लोग भूग से मरते थे लेकिन आज सरकार की कार्योजनाओं से विभीन वर्ग के लोग जो सरकार के साथ काम कर रहे हैं उनके लिए भी हम लोग काम करते हैं आज सरकार को धन्यवाद देने के लिए रंग गुलाल अमीर के साथ मिठाया बात करके हमारे मंत्रियों के आवास में विदायकुर के आवास में लोग जाते हैं लोगों के हरे एक लोगों के चेहरे पे लाने चेहरे के खुस रहें तबी हमारा राज खुसाल हो सकता है यह हमारा संकल्प है तो हरे एक लोगों को हम अलग-अलग माध्यम से उनको अपने पैरों पे खड़ा करने का प्रयास कर रहे हैं मुखमंत्री रोजगार सिर्जन हमने लाया है जो लोग अपने से दुकान चला सकते हैं खेती बाड़ी की योजना करना चाहते हैं गाड़ी, मोटर, ट्रेक्टर, स्कॉर्पियों चलाना चाहते हैं उनके लिए भी मुखमंत्री रोजगार सिर्जन के माध्यम से आप लाखों रुपिया अनुधारित दरपर के सरकार से लोन ले करके अपना रोजगार सुलू कर सकते हैं अभी एक महिला, एक पुरूस को हम लोगों ने किसी को 15-16 लाग, किसी को 10 लाग दिया हमने पूछा कि आप लोग क्या करेंगे ये पैसा का, तो लोगों ने कहा, बोला छड़ और सिमेट का दुकान करेंगे वह, क्या बात, आप लोग भी किजिए और अपना स्वरुजगार पेदा किजिए, आप दुकान खोलिएगा, तो दुकान में आपके साथ दुगोहार मजदूर रहेगा, जो छड़ और सिमेंट उठाएगा, तो आपके साथ साथ, दो-तिन लोग और उसमें कारियरत हो जाते हैं तो कहें ऐसे चीज़ें, अगर हम एक ही बात, अगर हम लोगों को सारी योजना गिनाना सुरू करें, तो ये वक्त बहुत कम पड़ेगा, अभी और भी कारिकरम में जाना है अभी पाकूर में भी एक बहुत भाविक कारिकरम है, हमारे कुछ बिरोधी सर्यंद कारी, यहां का तो छोड़ दो, यहां का जो हमारा बिरोधी लोग है, जो भाजपा का लोग है, ये लोग तो आए दिन सर्यंद रचता रहता है, हिंदू, मुसलिम, अगरा, पिछडा, आ आदिवासी, आदिवासी मसल्मान, यही काम करता है, दूसरा कोई काम नहीं करता है, यह लोग अब दूसरे राच से भी ने तालोग को बुला-बुला करके यहां पर, मंचों के माध्यम से, अग्मारों के माध्यम से, हमारी यहां पर, एक ता खंड़ता को तोड़ने में ल लोग के बीच में जहर बोने के लिए आ रहा है ध्यान रखिएगा यही इन लोगों ने लोग सभाविक किया पूरे देश में संप्रदाइक ताना फैलाने का काम किया और नतीजा यह हुआ कि राम भगवान ने उनको ऐसा सजा दिया कि वो सरकार बनाने के लिए बैसाकी का इ तो इस वार हमारे बिदान सवा में भी इस तरही का फूट फोड़ने वाला समाज में जहर घोलने वाला लोगों को पहचान के रखिएगा समाज में जो जहर घोलता है वो राज और देश का विकास नहीं कर सकता है जो समाज तोड़ने का काम करता है वो राज और देश का व अलग-अलग जाती धरम, अलग-अलग रंग रूप के लोगों का राज है, अलग-अलग बोल-चाल करने वाले लोगों का राज है, और यही हमारी एकता और अखंटा का ताकत है, जो देश और दुनिया देखता है। जालत में लेकर करना पड़ेगा। कई सारी किजे नियुक्त्विक को लेकर के, कई सारे लोग, यही लोग, हम जब नियम बनाते हैं, नियोजन निती बनाते हैं, अस्थानी निती बनाते हैं, तो यही लोग कोट में जाता है, इन लोग के पास पढ़ा लिखा आदमी सब यह भारती जनता पार्टी की लोगों का पाटी में है कई लोग इनका जज भी बन के बैठा हुआ है और हमारे नियोजन निती और असाने निती को यह लोगों ने असम्मेदानिक घुशित कर दिया हमारी निक्ति परिक्रिया में बादा डालते हैं और यही कनुन दुसरा जो भारती जनता पार्टी का राज है वहां पर यह सम्मेदानिक है हम यहां के आदिवासि यहां के मुलवासियों को अधिक से अधिक नौकरी दें वो हमारे लिए सम्मेदानिक है कानून का ड़क्षडी चलाता है हम पर उसके बावजोद हम लोगों ने हार नहीं माने कई लोगों का हम लोगों ने नियुक्ति निकाला चाहे हो सिक्षक नियुक्ति की बात हो चाहे पसुच कित्सक की बात हो चाहे अलग-अलगिये में जो सिक्षक हैं उनकी नियुक्ति हो पंचाज सचीव का नियुक्ति हो जेई का नियुक्ति हो या हमारे राज में कलेक्ट बंनने का नियुक्तियों कई नियुक्तियों में हम लोगों ने हजारों नौजवानों को नियुक्त किया पहली बार यहाँ पर किरसी पताधिकारी नियुक्त हुआ है बेटेरा मौसम बदल रहाution और kissa बोब पता नहीं कि क्या उन्सा खहती आने वiding मосьम में करना है कभी किसान पदादी कारी नहीं था किसान पदादी कारी किसान किसी भी भाग ने किसी पदादी कारी नहीं उक्त किया ताकि आने वारा समय में ये मौसम के बदलाव में हम किस तरीके से किसानों को आतुनी रिभर बनाएं कई ऐसे चीज़े जो पहली बार राज में हुआ तो इसलिए साथी बाते बहुत है अभी और भी बाते हम लोग अलग समय मिलेंगे उन समय बातों को रखा जाएगा हम समझते हैं इनी कम सब्दों को अधिक समझने का प्रयास किजेगा अभी बहुत जल्द राज में भी हम लोग का चुनाव का घंटी बजने वाला है और इस घंटी को बजाने का जो पावर है चुनाव कब होगा नहीं होगा वो हमारे बिरोधियों के हाथ में वो जो घंटी है चुनाव का बजाने का वो भारती जनता पाटी के हाथ में है आज का चुनाव आयोग में चुनाव आयोग के जिसको समयदानिक संस्ता करते हैं आप लगता है उस समयदानिक संस्ता नहीं है वह भारती जनता पाटी का एजेंट लोग बैठ गया है वही लोग गंटी बजाता है कब चुना होगा कब नहीं होगा और अभी तिन-चार मैना से रोज बोलता है कि आज होगा कल बजेगा परसो बजेगा तरसो बजेगा हम तो बोलता है चुनावती देता है आज गंटी बजाओ कल इनका हम सफाया करेंगे छाडू पोछा मार करके इनको गुजरात बेज देना होगा ये लोग गुजरात से, असाम से, महराज से लोगों को ला करके यहां आदिवासी दलेत पिछड़ा संक्यक के उपर जहर बोने का काम करता है और एक दुसरे से लड़वाने का काम करता है समाज तो छोड़ो, ये घर भी फोड़ने का काम करता है पाटी तोड़ने का काम करता है आए दिन कभी इस विधायक को खरिद ले, कभी उस विधायक को खरिद ले और पैसा ऐसा चीज है कि नितालोका तो जैसे ही उनलों को इधर उधर घसिटने में दूलों को देरी नहीं लगता है खेर कोई बात में हमारा इंडिया गड़ बंदन की सरकार 2019 से निरंतर जंता के बीच में खड़ी है आज इस कुरोना महमारी में हमारा तीन-तीन मंत्री निगल गया आपकी जान बचाने के लिए हमारे तीन-तीन मंत्री मारे गए और उसके एक मंत्री की बेवा महिला बेबी देवी जी आज हमारे मंच में खड़ी है जो आपकी सेवा करते-करते अपनी जान उन्हों ने दे दिया है ऐसे हम नहीं बोलते हाजी हुसेन अंसारी साब मधुपूर का बिधायक मंत्री भी था लाख मना करते करते उस बुजुर को कि आप बच निकलिए कुरोना में ये बहुत गंदा बिमारी है अगर लग गया तो अब बच नहीं पाईएगा लेकिन वो माने नहीं और वो बिचारे उनको भी हम बचा नहीं सके तो कहें ऐसी घटनाए घटी इतना उतार चड़ाओ देखा हमारे मंत्री मारे गए हमको जेल में डाल दिया गया लेकिन हम लोग का संकल्प हम लोग का लच्च हमारा गाउ दिहात या का गरीब गुरुआ हमारे आखों से हट नहीं सकता जब तक उनको हम अपने पैरों पर खड़ा नहीं करते तब तक हम चैन से नहीं बैठ सकते में मुख्य मंत्री महूदेश से विनम्र आग्रे करती हूँ कि करपा रिमोट का बटन दबा कर इन विकास यूजनाओं का शिल्यानास और उदघाटन करने की अपने करकमलों से क्रपा की चाहिए और तालिया होनी चाहिए धनिवाज सरोब जोरदा तालिया होनी चाहिए आप सब की तरब से ये दोनों और आप देख रहे हूँगे शिलापट्टे का अनावरन हो रहा है वो तमाम योजनाएं हैं जो आप के लिए जरूरी थी इनमें से बहुत सारी योजनाएं 73 योजनाएं तैयार हैं जिनका उदघाटन किया जा रहा है और शिश योजनाएं जिनका शिल्यानास इस समय किया जा रहा है बहुत एदिहासिकपल के गवाब बन रहे हैं हम और आप बहुत बहुत अभार व्यक्ति करती हूं माननिय मुख्यमंत्री महोदे का गुड़ा जिलो को इस योजना का सौगात देने के लिए और अब मैं माननिय मुख्यमंत्री जी के समक्ष ये बात कहना चाहूंगी कि माननिय मुख्यमंत्री जी आपके निदेशा अनुसार आपकी समवेदन शील सोच के अनुसार हर जिले में जारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के तहत हजारों लाखों महिलाओं का पंजी करण हो रहा है ये प्रक्रिया चल रही है और सबसे खुशी की बात है कि हमारे गोड़ा जिले में कल ही 151 महिलाओं के खाते में राशे भी स्थानांतरित हो चुकी है इन में से बहुत सारी महिलाएं हैं जो आपको आभार कहना चाहती है लेकिन अभी सांकेतिक रूप से मैं बारी बारी से दो दीदियों को आम अंतन देना चाहती हूं सबसे पहले कलपना जी आएंगी जो इस योजिना की लाभूक हैं अपने विचारों को रखने के लिए माने नि मुखमेंग जी को बहुत बहुत धन्यवाद यहां प्याएवे सभी अथिति गन को मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद मेरा नाम कलपना और आप हमारे गोड़ा जीला पधरमा प्रखण में इतना किमती समय दे करके आप जो आये हैं और उपस्तिती हुए हैं आपको बहुत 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 धन्यवाद और हमारे जो मैय समान योजना की दिदी जो पहले हमारी बहुत आप अल्लाइन हो रहे थी अभी बहुत बिकती हो रहे थी और जब सर के दौरा ऑफ लाइन क्या गया तो हम लोग को बहुत सु भीधा मिली और पहले हो यह वाल जो हमारे मुख माने ने मुख मंतरी जी हम लो कर साय करेंगे और इतना ही कर मैं अपने बाने को समात करती हूं और और सभी दिदी के तरफ से बहुत बहुत जबाद आपको और अल्लाइन में बहुत काफी दिकती हो रहे थी सभी दीदी को, बट जब आप आप लाइन के मूट पे किये हैं, तो बहुत अच्छा रिस्पॉंस भी आये हैं, तो हम लोगों को परिशानी बहुत काम हुई, इनके कारण आपको बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है, सभी को धन्यवाद, धन्यवाद कलपना जी, मानने मुख्यमंत्री जी, धन्यवाद कहने के लिए शायद शब्द कम पढ़ रहे हैं, फिर हमारी बहने, हमारी बेटियां, जरूर आपके समक्ष, अपके मन के भावों को रखते वे, आपको धन्यवाद और आभार कर रही हैं, इस हमारे जा, अबुनुआ जर्कन रेन, मुख्यमंत्री, हेमन स्वरेन, जर्कन मुख्यमंत्री, मैं समान योजनारे, जो अबू नुआ पैसा हे माबुनकान आर नुआ महना रह जुकान नुआ मुख्या मंत्री एम कना और लहाती दो उनलाइन तै कना उनलाइन रे अडि दिकत हुई उकान ता हैं ते हेमं सोरेन मुख्या मंत्री दो अबू नुआ असान लगी ओपलाइन किदा उना यंते नुवा उपलाइन रे आइमा होड से आइमा लिकान कुकु पेरे किदा आर उना रे थर्टी दिल सुईधा कु जाम किदा मुख्य मंत्री आबु लगी दो अडि मरांग होड कना है उना यंते गुटा उनाय ते अबू संधल अपन से आर हो तिन जाती मिनाकवा जोतो लिकान कुई गोड़ो अबुन कना आर नुवा जोतो होडा खातारे जोतो होडा खातारे जर्खंड मुख्य मंत्री मैं समानियो योजना ते पैसाई माबुन कना मनरे मिमी हजार जो उना अबुआ जहाना कटी-कटी जरूरत भून पुरी दाड़ी ता भून जैसे एकेस साल खोन रेन पचास रेन इमा भून कना आर नुवा अबुआ जैसे अकोईदो पड़ा खुना उनारे जहाना कुपी को लोम से उडारना जहाना एम मदद दाड़ी कुआ उना यते ए एकेस साल खोने इमा भून कना आर जोतो को गी जहान मुख्या मंतरी है मन्सोरन जुहार अजार गफतन आर इगनो जार खंड मुख्या मंतरी सामान मिया सामान या योजनां पे रह ले लेते मिया जार का ऐनका आरे भूलाया ऒना ए टे आमा आीमा शरा आउ जूतो होन गी है आए मा आए मा सरहाव ना रुके का जारखंडे इस कड़ी में परिसंपती वित्रण का ये समय है ये वेदन मानेनी मुख्य मंत्री चीजी और सभी अतिधी गणों से किया पागे आएंगी पहला नाम होपन बरांडी वनपट्टा वित्रण ये है व्यक्तिगत वनपट्टा इन ही प्रदान किया जा रहा है तालिया हुने चाहिए धन्यवाद सरूप और जिनके हातों में तक्तियां एक बर तक्तियां लहरा दीजी क्या बात है विकास विकास और विकास नजर आ रहा है ये है व्यक्तिगत वनपट्टा वित्रण होपन मरांडी और अगला नाम होगा है सहर दतासी मानने मुख्य मंत्री चीपात कर दिवी और अब अगला नाम होगा Father Besra व्यक्तिगत वनपट्टा कि आप लाबु के तालियों के गड़ गड़ा हट लगातार होती रहनी चाहिए Father Besra व्यक्तिगत वनपट्टा जो जमीन पर आपके पुर्खे रहते थे आप जहां से वनोपर से जो जीवनियापन करते हैं जमीन पर आपका हको मिलकर लोग वहां पर खेती करें मिलकर वनुपज वनुपज जो है उसका व्यपार करें और अपने जीवन को आर्थी क्रूप से सफल बनाएं इसलिए सामुदाइक वनपट्टा प्रदान के जाने का सरकार प्रावधान विकास एम्रों जेठा हास्दा अगला नाम होगा श्र तालियों के गड़गडा हट कमजोर नहों क्योंकि मानने मुख्य मंत्री जी आपके जेरे पर खुशी और आपके अंदर एक उर्जा देखना चाहते हैं और आप प्रदान मंत्री रोजगार स्रिजन योचिना के लाबुक अराधना कुमारी नौ लाख नब्वे हजार रु यह मानने मुख्य मंत्री जी की सोच अपने रोजगार के माध्यम से आप अपनी अलग पहश्चान बनाएं अगला नाम नकुल कुमार नकुल कुमार 16 लाक रुपे का यह संकितिक शेक इस समय आपको मानने मुख्य मंत्री महोदे के करकमलों के द्वारा प्रदान किया जा रहा है आप है लाभुक मुख्य मंद्री रोजगार स्रिचन कारेक्रम की जोरदार तालियों के गड़ गड़ा हट होती रहनी चाहिए और अब जे एसल पीएस की लाभुक है यह संजो कुमारी पहला नाम संजो कुमारी और पुश्पा कुमारी एक साथ आएंगी संजो कुमारी और पुश्पा कुमारी यह जे एसल पीएस ग्रामेन विकास विभा के तहट आपको यह सीसियल योजना का लाप्रदान किया जा रहा है और उसके बाद अगला आमंतर होगा और अब माननी मुख्य मंतरी जी को हमारी सबी बेहनों ने अपना भाई मान लिया है जो सौगात आप दे रहे हैं माननी मुख्य मंतरी जी यकीन ये प्रेम की डोर ये इस नहीं का धागा बंद रहा है आपकी कलाई पर ताकि हमेशा आप हमारी रक्षा करें ये हर बेहना का विश्वास है ये हर बेहना की कामना है और उसके बाद आगे आएंगी शिला पहाड़िन और सोमी पहाड़िन अगली लाबुक होंगी शिला पहाड़िन और सोमी पहाड़िन ये हैं JSLPS के तरफ LSG के लाबुक और उसके बाद अब आएंगी जैनती कुमारी और निहा सुरीन अगली लाबुक होंगी जैनती कुमारी कैश, क्रेडिट लिंकेज जैनती कुमारी और निहा सुरीन, CIF के लाबुक है आप और नीली निशाहासदा अगली लाबुक होंगी निली निशाहासदा मानने मुख्यमंत्री महूदे के करकमलो के द्वारा ये परी संपत्ती का वित्रण किया जा रहा है और अब मुख्यमंत्री, मानने मुख्यमंत्री जी के हिर्दे के करीब उनके सपनों की योजना है जारखंड मुख्य मंत्री मैया सम्मान योजना जिसके लाबुक सरिता मुर्मो जोरदार तालिया होनी चाहिए और आपके हातों में जो प्लाकाट से जो तक्तियां हैं दिखा देचे हमारी सभी बेहने खूब आगे बढ़े निरंतर आगे बढ़े भारती कुमारी निल्मरा स सुरीन और सिसिल्या सुरीन गीता कुमारी यहें जारखंड मुख्य मंत्री मैया सम्मान योजना माननिय मुख्य मंत्री ची के एक नायाब से पहल है कि हर बहना को मिले खुश्यों का उपहार हर साल बारह हजार की राशी उनके खाते में डीबीटी के माध्यम से जाएगी यह यह शांदार सी योजना अद्बुत और बेमिसाल योजना है माननिय मुख्यमंत्रीची की दरब से और हर बहन आपका धन्यवाद कर रही है माननिय मुख्यमंत्रीची शब्द नहीं आज इनकी भावनाएं कोमल भावनाएं इस मंच पर प्रवाहित हो रही है माननिय मुख्यमंत्रीजी के प्रती, हमारी सरकार के प्रती और सरकार के सम्वेदंशील प्रयासों के प्रती 151 महिलाएं गुड़ा जिले में और ऐसे पंजिकरन लाखों महिलाओं का हो चुका है लेकिन आपके निदेशा नूसार जिन महिलाओं के खाते में राशी कल ही इस्ताना अंतरित की गई है मैं आपको बताना चाहूँगी आज मानने मुख्यमंत्री जी विधिवत पाकुर जिले से स्योजना का शुभारंब करेंगे लेकिन उन्ही का निदेशे मानने मुख्यमंत्री जी का एक कदम भी हम थामे नहीं हम इस योजना को धरातल पर उतारने के लिए निलंतर प्रयास करते रहें बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ मानने मुख्यमंत्रीची और समस्त अतितिगड़ों का परिसंपति का वित्रण कर बुद्ड़ जिले को एक नई उमीद और नई आशा देने के लिए उपसे देवियों और सजनों यकीनन विगत साड़े चार वर्षों में हमने बदलते जारकंड को देखा है हमने विक्सित होते जारकंड को देखा है लहलाते खेत खलिहानों को श्रमिकों के हाथों में काम और युवाओं के बढ़ते रोजकार को देखा है जी हाँ ये परिणाम है माननिय मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेंग जी के उर्जवान और प्रगतिशिल सोच का चाओंगे एक बार जोरदार तालिया हो जाए दोनों हाथ उपर करके और अपने तक्तियों को उपर उठा कर अभार व्यक्त के जी माननिय मुख्यमंत्री जी का और आपकी तालियों के यसी गड़गडा हट के बीच सादर सादर निवेदन माननिय मुख्यमंत्री महूदे से आपके विचारों के लिए माननिय मुख्यमंत्री जी सानाम खोन पहिल नोंडे पे शोर सटेर कान सानाम गोबवा बोया मिश्री को चासा बसा होड को आली सेंखोन जोहान आज मुख गोड़ा के मुख सड़क से बहुत दूर जंगल के किनारे राजा भीटा के इस मैदान में सरकार के द्वारा आईजित यान विभाक की मंत्री आदन्य बेवी देवी जी या उपस्तित हमारे मंत्री मंडल सहयोगी दिपिका सिंग पांडे जी या उपस्तित हमारे साथ पड़या हाथ बिधायक बड़े भाय परदीप यादव जी या उपस्तित गांडे विधायक कल्पना मुर्मु सोरें जी और हमारे साथ आए हुए हमारे मंत्री मंडल के सहयोगी जिनको मैं संबोधन करने भूल गया था बड़े भाय सत्यानंद भोकता जी उनका भी मैं आज इस मंच पर हार्दी का भी नंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ अड़ी दिन परे तहन नंडे नुआ राजा भीटारी से टेरकाना और पहिल मा अड़ी चार चार ड़ा राजा पिटा सुन्दर पहाड़ी को रहे विधान सभा को रहे दढ़ान ले हिजू कांता हैं करता हैं झाल झाल